अगर आपका अकाउंट bank of baroda में और bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग यानी कि bob world में फर्स्ट टाइम बिना बैंक जाए, बिना atm card के लॉगिन करना चाहते हैं या रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं, मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं। यानी कि दोस्तों bob world application में फर्स्ट टाइम बिना बैंक जाए घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से बिना atm card के कैसे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में चले आना है। उसके बाद bob world application को सर्च करना है। उसके बाद bob world application आ जाएगा, इसको इंस्टॉल कर लेना है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों ओपन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, तो सिंपल से आपको करना क्या होगा, इस ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, ओपन वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जो भी परमिशन मांगेगा वो परमिशन आपको अलाउ कर देना है, यानी कि जो भी परमिशन आपको मांग रहा है वो परमिशन आपको दे देना है। यहाँ पे तो जो भी परमिशन मांगेगा वो परमिशन आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सब चीज़ बताया गया किस तरीके से मोबाइल बैंकिंग को यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, नीचे में गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपल से आपको इस गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अगर दोस्तों bank of baroda में ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो इस एप्लीकेशन के जरिए दोस्तों आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। पर दोस्तों अगर आपका अकाउंट ओपन है और दोस्तों मोबाइल बैंकिंग में फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं या फिर दोस्तों लॉगिन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ से दोस्तों आपको नीचे में लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद परमिशन मांगेगा, यानी कि दोस्तों आपका लोकेशन का परमिशन मांग रहा है तो अलाउ कर देना है, यानी कि आपके मोबाइल में लोकेशन ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो लोकेशन का जो परमिशन मांग रहा है उसको अलाउ कर देना है। जैसे ही दोस्तों अलाउ करेंगे आपके सामने दोस्तों फिर से परमिशन मांगेगा, परमिशन आपको दे देना है। जो भी परमिशन मांग रहा है वो परमिशन आपको दे देना है। सब में दोस्तों अलाउ अलाउ कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर वेरीफाई करना पड़ेगा। मोबाइल नंबर वेरीफाई करने के लिए सिम सेलेक्ट कर लेना है कि आपके मोबाइल में जो भी mobile number bank of baroda में लिंक है वो कौन सा सिम में लगा हुआ है, वो सिम आपको सेलेक्ट कर लेना है। सिम वन में है, सिम टू में, अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसको कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी दोस्तों ऑटोमेटिक ले लेता है, तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद ओटीपी ऑटोमेटिक ले लेता है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आपका मोबाइल नंबर शो हो रहा है और दोस्तों नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल से आपको करना क्या होगा, इस कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओटीपी दोस्तों यहाँ पे मैं डाल दिया, अब दोस्तों मैं वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बोल रहा है एक्टिवेशन की। अगर दोस्तों आप bank of baroda के बैंक में जाकर दोस्तों आप अकाउंट ओपन किए होंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक्टिवेशन की आया होगा, उस एक्टिवेशन की को यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों बोल रहा है इंटर एक्टिवेशन की, तो एक्टिवेशन की जो भी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आया होगा वो एक्टिवेशन की को आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन का एक चेकबॉक्स बना हुआ है, इस चेकबॉक्स को I accept कर लेना है। उसके बाद नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर दोस्तों आपके पास एक्टिवेशन की नहीं है तो किस तरीके से आप एक्टिवेशन की पता कर सकते हैं, मैं आपको बता देना चाहता हूं। अगर दोस्तों आप ऑनलाइन भी अकाउंट ओपन किए होंगे bank of baroda का, तो bank of baroda का एक्टिवेशन की आपको मिला होगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, वो एक्टिवेशन की यहाँ पे आपको डाल देना है। और दोस्तों अगर आप ऑफलाइन यानी कि बैंक में जाकर अकाउंट ओपन किए होंगे तो भी दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक्टिवेशन की आता है, वो एक्टिवेशन की को यहाँ पे आपको डाल देना है। एक्टिवेशन की मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब दोस्तों इस चेकबॉक्स को मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों टर्म एंड कंडीशन का चेकबॉक्स बना हुआ है, इस चेकबॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एक्टिवेशन की टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके प्रोसीड के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे क्रिएट करने के लिए बोला क्रिएट ट्रांजैक्शन पिन, तो ट्रांजैक्शन पिन आपको क्रिएट करना पड़ेगा, तभी दोस्तों bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग के जरिए किसी को भी पैसा transfer कर पाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों फोर डिजिट का अपने मर्जी के हिसाब से अपने अकॉर्डिंग फोर डिजिट का आपको यहाँ पर ट्रांजैक्शन पिन क्रिएट कर लेना है। जो भी ट्रांजैक्शन पिन क्रिएट करेंगे री इंटर ट्रांजैक्शन पिन में वही ट्रांजैक्शन पिन आपको डाल देना है। उसके बाद नीचे में नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मैंने दोस्तों यहाँ पे ट्रांजैक्शन पिन फोर डिजिट का डाल दिया, वही ट्रांजैक्शन पिन फिर से मैंने यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद दोस्तों नीचे में आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब दोस्तों बोल रहा है क्रिएट लॉगिन पिन, तो आपको bank of baroda का लॉगिन पिन क्रिएट करना पड़ेगा, यानी कि bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग में जब आप लॉगिन करेंगे तो लॉगिन पिन आपको डालना पड़ेगा, तो वो लॉगिन पिन आपको फोर डिजिट का क्रिएट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों फोर डिजिट का जो भी आप लॉगिन पिन बनाएंगे वही दोस्तों री इंटर लॉगिन पिन में आपको डाल देना है। उसके बाद नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। मैंने दोस्तों यहाँ पे लॉगिन पिन डाल दिया, आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर से री इंटर लॉगिन पिन में मैंने यहाँ पे लॉगिन पिन डाल दिया। अब दोस्तों नीचे में आपको सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपल से आपको इस सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सही से दोस्तों आपको लॉगिन पिन क्रिएट कर लेना है। उसके बाद जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आप दोस्तों बोल रहा है कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका नीचे में नाम आ जाएगा, आपका दोस्तों लॉगिन पिन क्रिएट हो चुका है, ट्रांजैक्शन पिन क्रिएट हो चुका है और दोस्तों bob world application में लॉगिन कर चुके हैं, यानी कि रजिस्ट्रेशन आपका हो चुका है।
यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं your has successfully set your transaction pin login pin create हो चुका है। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, नीचे में प्रोसीड टू लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल से आपको प्रोसीड टू लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों प्रोसीड टू लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग में जब भी आप लॉगिन करेंगे इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो भी आप लॉगिन पिन बनाए थे फोर डिजिट का, वो लॉगिन पिन आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, तभी दोस्तों bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग में सक्सेसफुली आप लॉगिन हो पाएंगे। तो फोर डिजिट का जो भी आप लॉगिन पिन बनाए थे वो लॉगिन पिन यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। जैसे ही दोस्तों फोर डिजिट का लॉगिन पिन डालेंगे, आपके सामने दोस्तों कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा। उसके बाद bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग में सक्सेसफुली आप लॉगिन हो जाएंगे। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं bank of baroda का आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। अगर आप बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आई का बटन बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो बैलेंस आपको शो हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि bob world application में सक्सेसफुली आप लॉगिन हो चुके हैं, सक्सेसफुली आप रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं। अब दोस्तों आप bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग के जरिए किसी को भी पैसा transfer करना चाहते हैं तो उसका वीडियो मैं ऑलरेडी पहले से बना चुका हूं, आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो मिल जाएगी। उस वीडियो को देखने के बाद बहुत ही आसानी से किसी को भी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा transfer कर सकते हैं bob world application से। और अगर दोस्तों आप bob world application से atm card को अप्लाई करना चाहते हैं ऑनलाइन, तो उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, उसका वीडियो भी मैं दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से देखकर बहुत ही आसानी से atm card को अप्लाई कर सकते हैं bob world application से। अगर आप bob world application से स्टेटमेंट को निकालना चाहते हैं तो उस पर भी मैं वीडियो एक बना चुका हूं, जो कि दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखने के बाद बहुत ही आसानी से bob world application से स्टेटमेंट को निकाल सकते हैं। bob world application में एक बार रजिस्ट्रेशन होने के बाद atm card को अप्लाई कर सकते हैं, स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, पैसे transfer कर सकते हैं, यूपीआई आईडी क्रिएट कर सकते हैं, तो सभी फीचर का आप लाभ ले सकते हैं अगर आप bob world application में लॉगिन हो जाते हैं तो। तो दोस्तों कुछ इस तरह से bob world application में लॉगिन कर सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।